आज मैंने जो दाल बनाई है, ये दाल इतना टेस्टी बनता है और इतना जल्दी बनता है और स्वाद इसका इतना बढ़िया होता है कि पनीर की सब्ज़ी भी इसके आगे फीकी पड़ जाती है। और इसको स्टूडेंट दाल भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं वो मैं आपको आगे के वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने एक कटोरी अरहर की दाल अच्छे से धो लिया है और उसको मैंने कुकर में डाल दिया है। इसी के साथ मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज छील के उसको बीच से दो टुकड़ा करके डाल दिया है। दो टमाटर को भी मैंने बीच से काट के डाला है, इसके बीज को मैंने निकाल दिया है। आधा कटोरी से भी कम हम इसमें हरा मटर डालेंगे। अगर आप पसंद करते हैं तो ज़रूर डालें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आधा कटोरी ही मैंने इसमें शिमला मिर्च काट के डाला है। आधा कटोरी ही मैंने इसमें लौकी काट के डाला है। तो सब्जियाँ मैं इसमें थोड़ी थोड़ी करके दो तीन सब्जी डालूँगी, पर इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तीन से चार इसमें लहसुन छील के डाल देंगे। आधा मैंने गाजर को ग्रेट करके डाला है, तो इससे दाल का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। एक बार इस दाल को आप बना के ज़रूर ट्राई करें। दो हरी मिर्च डाल रही हूँ, एक तेज़पत्ता डालेंगे, एक छोटी इलायची मैंने कूट के डाला है, दो लौंग डाला है और आधा इंच मैंने दालचीनी का टुकड़ा डाला है। तो इस कटोरी से मैं एक कटोरी अरहर की दाल ली हूँ, उसी कटोरी से मैं दो से ढाई कटोरी इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर। जीरा पाउडर ज़रूर डालें, इससे इस दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक चम्मच ही मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाला है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। दो से तीन पिंच हींग डाल दें और नमक स्वाद के अनुसार डालें। इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच देसी घी। तो देसी घी से इस दाल का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसको चम्मच से हल्का हल्का मिक्स कर दें, बहुत ज़्यादा ना मिक्स करें। और थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ और थोड़ा सा धनिया बाद में डालूँगी। हल्का हल्का इसको चम्मच से मिक्स कर दे, बहुत ज़्यादा नहीं। और ये जो दाल है ये तीन सीटी में बहुत अच्छे से गल जाता है। तो अगर आप जो दाल बनाते हैं तो आप देख लीजिए कि वो कितनी सीटी में गलता है, उतनी सीटी लगा लें, बहुत ज़्यादा भी ना लगाएं ताकि दाल हलवा हो जाए। तीन सीटी लग गई है, मैंने गैस को बंद कर दिया है और जब इसका स्टीम निकलेगा तब हम कुकर को खोलेंगे। तब तक इसके लिए हम एक तड़का बना लेते हैं। तो मैंने एक छोटा सा फ्राई पैन गैस पे रखा है, इस पे मैंने तीन से चार चम्मच देसी घी डाला है। तो देसी घी का तड़का इसमें बहुत अच्छा लगता है। जैसी घी गर्म हो जाए इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, थोड़ा सा हींग डालेंगे, एक से दो पिंच। और मैंने एक चम्मच के अंदाज में अदरक को ग्रेट कर लिया है, इसको भी डाल देंगे। दो से तीन लहसुन को भी मैंने ग्रेट कर लिया है, इसको भी डाल देंगे। तो थोड़ा सा अदरक और लहसुन को भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए। और इसी के साथ मैंने आठ से दस करी पत्ते को भी बारीक बारीक काट लिया है, इसको भी डाल देंगे। और एक सीक्रेट मसाला डालूँगी जिससे इस दाल का टेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, वो है पाव भाजी मसाला। तो केवल एक चम्मच डालना है और इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और इस तड़के को हम दाल में डालेंगे तो देखिए स्टीम निकल गया है, दाल को खोल के पहले चेक कर लेते हैं। तो तीन सीटी में ही देखिए दाल बहुत अच्छे से गल गया है, जो टमाटर है उसका छिलका निकाल दें। और अभी ये दाल बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो पानी, ठंडा पानी ना डालें, देखिए दाल कितना अच्छा गल गया है। तो इसमें मैं डेढ़ कप के अंदाज में गर्म पानी डाल रही हूँ। इसी के साथ एक चम्मच के अंदाज में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी, इससे भी दाल का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये दाल यकीन मानिए 10 से 15 मिनट में बन के तैयार हो जाता है खाने के लिए। और इसका टेस्ट इतना बढ़िया आता है कि इसके आगे दम आलू या फिर पनीर की सब्ज़ी भी फीकी पड़ जाती है। अब इसमें जो तड़का तैयार करके रखे थे वो तड़का भी डाल देंगे और तड़का को डालने के बाद कुकर का ढक्कन लगा के इसको पाँच से छः मिनट के लिए हम बंद कर देंगे ताकि जो दाल का तड़का, जो तड़का हमने लगाया था उसका फ्लेवर दाल में आ जाए। मैंने थोड़ा सा हरा धनिया भी डाला है इसमें और आप दाल का कलर देख सकते हैं कि कितना बढ़िया दाल का कलर आया है, कितना बढ़िया ये दाल बन गया है। खाने में इस दाल का कोई जवाब नहीं है, इतना लाजवाब ये दाल बनके तैयार हुआ है। तो एक बार आप भी इस दाल को ट्राई ज़रूर करें, बहुत जल्दी बनता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और इसके साथ आपको सब्जी, अचार किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, बिल्कुल सादे चावल के साथ ये इतना बढ़िया लगता है। तो देखिए मैंने बिल्कुल गर्मा गर्म सादा चावल भी बना रखा है और इसी के ऊपर मैं इस दाल को डाल दूँगी। इसी के साथ इस पे डालें एक चम्मच देसी घी और बस सिंपल ही ऐसे ही इस दाल चावल चावल को खाएं। ये ऐसे ही इतना टेस्टी लगता है कि इसके साथ किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि इसमें मैंने थोड़ी-थोड़ी करके सारी सब्जियां डाली हैं, मसाला भी डाला है और दाल को बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता। तो इसको स्टूडेंट दाल भी कहते हैं, वो इसलिए बोलते हैं कि स्टूडेंट के पास समय बहुत कम होता है और वो चाहते हैं कि थोड़े से समय में हम कुछ अच्छा बना लें। तो थोड़े समय में ये दाल बनके और बहुत टेस्टी बनता है। तो मैंने इसको स्टूडेंट दाल कहा है, आप इसको क्या बोलेंगे?